क्योंकि यहां पर इस तरीके से अनसर्टेनिटी रहती है तो क्या होता है, हम यहां पर दो और टर्म्स की बात करते हैं और वो दो टर्म्स हैं हमारे पास accuracy and precision. Accuracy और precision ये टर्म्स यूज करी जाती हैं जब हम कोई भी चीज को ऑब्जर्व करते हैं और क्योंकि हम जानते हैं कि यार हम जो है एक ही बार में जरूरी नहीं है कि बिल्कुल सही रीडिंग निकालें, तो हम बार बार रीडिंग जो है वो लेके ये डिसाइड करते हैं कि हमारा रिजल्ट सही आया है कि नहीं। तो इसी से रिलेटेड दो टर्म्स आ जाती हैं, accuracy, precision. ध्यान से सुनना, accuracy क्या होता है, इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होता है। यहां पर मैं जो तुम्हें दिखाने वाला हूं उससे तुम्हें बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि यार इन दोनों टर्म्स का क्या मतलब है। Accuracy is the agreement of a particular value to the true value of the result. इसका यह मतलब हुआ कि आपका कोई भी measurement एक्यूरेट तब कहलाएगा जब वो ट्रू वैल्यू सही measurement के क्लोज हो, जबकि आपके जो measurement है उनको हम प्रिसाइज तब बोलेंगे जब उनके अंदर क्लोजनेस हो। अब कैसे होगा सर ये, इसको हम यहां पर ध्यान से ऑब्जर्व करते हैं। ध्यान से देखिएगा, सपोज बच्चों हमारे पास एक हम measurement जो है वो देखना चाहते हैं। लैब के अंदर हम गए, लैब के अंदर हम इस तरीके से जो है measurement कर रहे हैं, हमने कुछ वॉल्यूम का measurement जो है वो यहां पर कर रहे हैं और ये जो वॉल्यूम है आपके पास वाटर का या कोई भी और रिएजेंट का है। अब आप देख सकते हो कि यार यहां पर हम ये मेजर कर पा रहे हैं कि यार कितना वॉल्यूम जो है हम यहां पर ले रहे हैं। अब ध्यान से देखो, सपोज हम यहां पर कुछ रीडिंग्स लिखते हैं और यहां पर अगेन हमारे पास तीन लोग हैं, ए, बी और सी, वो इन रीडिंग्स को लिख रहे हैं। अब ए जो है उसने ये वाला एक्सपेरिमेंट करा और उसने क्या रीडिंग्स लिखी, उसने रीडिंग लिखी, एक बार उसका रीडिंग आया 0.94 और दूसरी बार उसका रीडिंग आया 0.95। Now the thing is कि भाई यहां पर आपकी जो ट्रू वैल्यू है जो कि यहां पर आनी चाहिए थी, सही वैल्यू जो है वो यहां पर 1 है। अब 1 है बट कुछ गलतियों की वजह से ए वाला जो है उसने अपनी रीडिंग इस तरीके से लिखी, तो इसकी रीडिंग्स जो हैं वो क्या है, देखो 0.94 और 0.95 ये है पास पास में, जो हमारी रीडिंग है वो एक दूसरे के क्लोज हैं, तो इसलिए ये क्या है, प्रिसाइज है। बट ये अपनी ट्रू वैल्यू 1.00 से बहुत दूर है, इसलिए ये एक्यूरेट नहीं है, इट इज नॉट एक्यूरेट। समझ में आया accuracy और precision का डिफरेंस? accuracy मतलब क्या जो आपने रीडिंग ली है वो ट्रू वैल्यू के पास है, और precision का मतलब जो आपने रीडिंग ली है क्या वो एक दूसरे के पास है।
अब ऐसा ही एक्सपेरिमेंट बी वाले ने करा और उसने जो है यहां पर वॉल्यूम की कुछ रीडिंग निकाली। ट्रू वैल्यू वापस से 1 होनी चाहिए थी, बट बी की जो रीडिंग आई है वो है 0.95 और 1.05। 0.95, 1.05 बहुत दूर दूर रीडिंग है, तो इसलिए ये प्रिसाइज भी नहीं है, दीज आर नाइदर प्रिसाइज, और ये अपनी ट्रू वैल्यू से भी बहुत दूर है, इसलिए ये अक्यूरेट भी नहीं है। सी जो पर्सन है हमारे पास, उसने क्या रीडिंग ली, ध्यान से देखिए, 1.01 और 0.98। ये ट्रू वैल्यू 1.00 के क्लोज है, इसलिए अक्यूरेट है। और 1.01 और 0.98 ये एक दूसरे के पास की रीडिंग है, इसलिए ये प्रिसाइज भी है। So this is both precise and accurate reading. ये होता है बच्चों हमारे पास जब भी हम measurement लेते हैं, कुछ ना कुछ अनसर्टेनिटी रह सकती है, इसलिए हम मल्टीपल रीडिंग्स लेते हैं और देखते हैं कि जो हमारे पास रीडिंग आई है वो अक्यूरेट और प्रिसाइज आई है कि नहीं आई है। अगर अक्यूरेट और प्रिसाइज है तो ही हमारे पास measurement जो है वो सही है, अदरवाइज हमारा measurement जो है वो सही नहीं कहलाएगा।
Keep imbibing. We believe in you.